तर यमन में हुथी लड़ाकों ने ट्रेनिंग का एक वीडियो जारी कर अमेरिका और इस्राइल को खुली चेतावनी दे दी ये वही हुथी लड़ाके हैं जिनोंने लाल सागर में सूपर पावर अमेरिका की नाक में दम कर रखे इसी वज़े से पिछले अपते अमेरिका और बिटिन ने यमन में मौझूद उनके कई ठीकानों पर हवाई हमले कर वहां तबाई मचा दी और उसी के बाद अमेरिका समेत इस्राइल के सभी मददगार देशों को धंकाने के लिए हुथी लड़ाकों ने अपनी ट्रेनिंग का एक वीडियो जारी किया उसमें यमन के एक सुनसान इलाके में आधुनिक हत्यारों से लैस कई हुथी लड़ाके एक इस्राइली कैम्प की तरफ बढ़ते दिखिये। बेनिमिन ने तन्याहू की तस्वीर पर ताबड तोड़ गोलियां चलानी शुरू कर दी। इसके बाद हुथी लड़ाकों ने वहां मौजूद दो लोगों को बंधग बना लिया। उन्हें वहां से लेकर निकलने के बाद उन्होंने पूरे कैम्प को ही धमाका कर उड़ा दिया। मतलब इस वीडियो को जारी कर उन्होंने ये साफ कर दिया कि वो हमास की तरह इसराइल में गुसकर हमला कर सकते हैं। उदर अमेरिका की धमकियों से बेखौफ किम जोंग उन्हें एक बार फिर मिसाइल का परीक्शन कर डाला। हाला कि उत्तर कोरिया ने ये दावा भी किया कि उसकी ये मिसाइल किसी को नुकसान पहुचाने के इरादे से नहीं बनाएगे। लेकिन इस दोरान उत्तर कोरिया ने अपनी इस नई नवेली मिसाइल की ताकत का डंका बजा कर अपने दुश्मनों को चितावनी भी देडा ली उत्तर कोरिया की सेना के मताबिक उसकी ये solid fuel hypersonic missile हजारों किलोमीटर दूर तक हमला करने की ताकत रखती है और किम जॉंग उन इसे अपनी सबसे घातक और आधोनिक मिसाईल बता रहे हैं लेकिन उससे भी जरूरी है इस मिसाईल परिक्षन की टाइमिंग क्योंकि उत्तर कोरिया ने ये परिक्षन तब किया जब उसकी विदेश मंतरी रूस के दोरे पर है मतलब किम जॉंग उनने एक तरह से ये मिसाईल परिक्षन कर अपने परोसी देश दक्षन कोरिया को फिर एक बार चेतावनी दे डाली और उसने इस बार अमेरिका की धमकी को भी हवा में उड़ा दिया मतलब एक तरफ तो उसने मिसाईल की ताकत दिखाई तो दूसरी तरफ रूस से अपनी मजबूत होती दोस्ती की तरफ इशारा भी कर दिया और ये भी साफ कर दिया कि अगर दक्षन कोरिया की मदद के लिए अमेरिका आगे आया तो उसे किम जोंग उनके साथ ही पुतिन से भी टकराना पड़ सकता है